Hello guys and welcome back. So आज हम इस drama का नेक्स्ट पार्ट एक्सप्लेन करेंगे। सबसे पहले हम काई को देखते हैं जो कि डिलीवरी करने में बहुत ही ज़्यादा बिजी था। यहीं पर शिन भी उसका पीछा कर रही थी because उसके डैड की वजह से उसे लग रहा था शायद काई किसी फ्रेम में ना फंस जाए। उसे लगता था उसके डैड शायद झूठ बोल रहे हैं। इसके बाद वो काई को जाकर अप्रोच करती है। काई उसे फिर से भला बुरा सुना देता है। यहाँ पर शिन उसके डैड की बुराई करती है और कहती है तुम्हें इतना अच्छा उन्हें समझना भी नहीं चाहिए because वो तुम दोनों को छोड़कर चले गए थे एंड तुम उन पर ट्रस्ट कर भी कैसे सकते हो। तभी काई कहता है तुम्हारी हिम्मत कैसी हुई मेरे डैड के बारे में ऐसे कमेंट करने की। यहाँ पर शिन कहती है तो ठीक है बाहर में जाओ तुम और तुम्हारी ज़िंदगी, मुझे तुमसे आज से कोई भी मतलब नहीं है। लंच टाइम में सभी लोग लंच कर रहे होते हैं, तभी यहाँ पर शिन आती है तो म्यामा उसे इनवाइट करती है, पर शिन कहती है कि वो पहले ही खा चुके हैं तो मैं कैसे ज्वाइन कर सकती हूँ। इसके बाद म्यामा के खिलाफ एक पोस्ट जारी हो जाती है, उसके बारे में काफ़ी भला बुरा लिखा हुआ था। सारा कॉलेज से पढ़कर म्यामा के बारे में सोचने लगता है कि भगवान ये ऐसी लड़की भी हो सकती है, दिखने में तो काफ़ी सीधी है। यहीं पर सबको लगता है कि शायद ही सकता है शायद ही शिन ने ना किया हो। काई को भी यही लगता है जब उसे ये पता चलता है। कुछ गुंडे थे जो कि उसके डैड से पैसे मांगते हैं, वो कि वो जाकर काई को अप्रोच करते हैं। तभी काई कहता है तुम लोगों को पैसे नहीं मिले। तभी वो कहते हैं कि नहीं तुम्हारे डैड ने दिए ही नहीं। वो कहता है कि मैंने तो उन्हें क्रेडिट कार्ड दिया था। इसके बाद वो कहते हैं ठीक है अगर तुम ज़्यादा बिल पे करना चाहते हो तो अपनी बाइक छोड़ जाओ यहीं पर। तभी काई अपनी बाइक छोड़कर वहीं से चला जाता है। उस पोस्ट के बारे में वो शिन से पूछने के लिए जाता है। तभी शिन कहती है तुम्हें भी लगता है कि ये मैंने पोस्ट किया है। तभी यहाँ पर काई कहता है मुझे यकीन तो नहीं होता, बट तुम्हारी वो बेस्ट फ्रेंड थी, तुम उसके साथ ऐसा क्यों कर सकते हो सिर्फ बदला लेने के लिए। तो ये कहती है कि सुनो मैं इतनी भी गिरी इंसान नहीं हूँ जो कि ये सब करूँगी, वो मेरी बेस्ट फ्रेंड है और भले ही लड़ाई हुई है बट इट्स ऑल राइट. इसके बाद यहाँ पर वो कहती है तुम्हें मुझसे कोई मतलब ही नहीं है और अगर तुम्हें मुझ पर इतना भी ट्रस्ट नहीं है तो तुम्हें मुझसे बात करने की भी ज़रूरत नहीं है। आज से तुम मेरी ज़िंदगी से दूर रहो, मैं भी तुमसे बहुत दूर रहूँगी। तुम्हारे लिए अच्छा यही होगा कि तुम ऐसे चले जाओ, अगर तुम नहीं तो मैं ही चली जाती हूँ। आफ्टर that Shin बाहर जाकर रोने लगती है बिकॉज उसने ऐसा कुछ पोस्ट तो किया नहीं था। ये सब काम उसकी एक और रूममेट का था जो कि इन सभी से काफ़ी ज़्यादा जलती है, खासकर म्याओ म्याओ और शिन से। इसके बाद जब म्याओ म्याओ शिन को देखती है तो वो उसे अप्रोच करती है और कहती है क्या तुम रो रही हो। तो वो कहती है तुम्हें भी लगता है कि पोस्ट मैंने अपलोड किया है। तभी म्याओ म्याओ कहती है कि उसे पता है कि इतनी चीप हरकतें शिन कभी नहीं कर सकती और वो दोनों फ्रेंड हैं और हमेशा ही रहेंगे। बेस्ट फ्रेंड की जो फ्रेंडशिप है वो इतनी जल्दी थोड़ी टूटती है। इसके बाद शिन उसे गले लगा लेती है। तभी लियांग भी दिखता है कि चलो अब दोनों में फ्रेंडशिप दोबारा हो गई। लियांग और एचा को पता चलता है कि काई को काफ़ी ज़्यादा पैसों की ज़रूरत है। इसके बाद ही दोनों अपने अपने क्रेडिट कार्ड उसे ऑफर करते हैं। तभी काई कहता है कि तुम लोग मेरी हेल्प क्यों कर रहे हो। तो वो कहते हैं कि मैं हम भी तो तुम्हारी फैमिली की तरह ही हैं। इसके बाद काई कहता है कि ये भी अभी पूरे नहीं हैं, इनसे भी कुछ नहीं होगा। इसके बाद ये सभी डिसाइड करते हैं कि वो अपना एक बिजनेस स्टार्ट करते हैं, हम डिज़ाइनर शर्ट बनाकर बेचेंगे और इसमें हमारी हेल्प दरअसल फैशन डिज़ाइनिंग डिपार्टमेंट करेगा। मियाँ मियाँ सभी को मना लेती है। यहाँ पर टीचर भी सभी की हेल्प करने के लिए मान जाते हैं। इसके बाद आर्किटेक्चर डिपार्टमेंट को फैशन डिज़ाइनिंग डिपार्टमेंट बना लिया जाता है बिकॉज वो काफ़ी छोटा था और फैशन डिज़ाइनिंग को आर्किटेक्चर। इसके बाद ये सभी अपना काम करना स्टार्ट करते हैं। जल्दी ही इनकी सेल काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है बिकॉज इसको प्रमोट लियांग और काई जो कर रहे थे। दरअसल आधे से ज़्यादा सेल तो इनकी इसी की वजह से हो रही थी बिकॉज़ काई और लियांग दो हैंडसम से लड़के मिलकर इन दोनों को इन सभी को बेच रहे थे। सारी लड़कियाँ टी शर्ट तो खरीद ही रही थी, पर साथ में लियांग और काई को देखने के लिए ज़रूर आ रही थी। आफ्टर दैट काई अपने घर पर जाता है। यहाँ पर उसकी मॉम का उसे झगड़ा हो जाता है। यहाँ पर वो साफ साफ कह देता है कि आप कितनी सेल्फिश हैं, आपने डैड को छोड़ दिया सिर्फ अपने भले के लिए, क्योंकि डैड आपको वो सारी खुशियाँ नहीं दे पा रहे थे। तभी उसकी मॉम उस पर चिल्ला जाती हैं। यहाँ पर इसके बाद वो घर से बाहर निकल जाता है। उसकी मॉम को समझ में नहीं आ रहा था बिकॉज काई फ़ोन भी नहीं उठा रहा था। इसके बाद वो लियांग को कॉल करती हैं और कहती हैं कि प्लीज़ उसे देख लो। तभी लियांग, ये चाओ और शिन उसे ढूंढने के लिए निकलते हैं। दोनों को तो नहीं मिलता, पर शिन को लियांग मिल जाता है। वो बाहर गार्डन में बैठा हुआ था, तभी शिन उसके पास जाती है और वो कहता है तुम मुझे ढूंढ कर यहाँ पर भी आ गई। तो वो कहती है चिंता मत करो, मैं तुम्हें वैसे वाले सेंस से ढूंढने नहीं आई हूँ, दरअसल तुम्हारी मॉम काफ़ी तुम्हारे लिए परेशान है, इसलिए मैं यहाँ पर आई हूँ। और ये तब सोचना भी मत कि मैं तुमसे प्यार करती हूँ एट ऑल, वो सब पुरानी बातें थी, मैं सब कुछ भूल चुकी हूँ, अब मुझे तुमसे कोई घंटा मतलब नहीं है, तुम बाहर में जाओ कुछ भी करो, बट आंटी परेशान थी इसलिए मैं यहाँ पर आई। इसके बाद वो उससे सारी सच्चाई बताती है कि जब वो दोनों छोटे थे तो उसके डैड गैम्बलिंग में काफ़ी ज़्यादा डेस्परेटली इन्वॉल्व थे, वो सारे पैसे उसी में उड़ा देते, इसकी वजह से वो आंटी को और तुम्हें टाइम नहीं दे पाते थे। और उसके बाद अंकल ने तुम्हें बचपन में गैम्बलिंग सिखाना स्टार्ट कर दिया। इस बात से काफ़ी ज़्यादा परेशान थी कि वो अपने साथ साथ तुम्हारा भी फ्यूचर बिगाड़ रहे हैं। इसके बाद वो अंकल से डिवोर्स के लिए बोलती हैं बिकॉज वो एक अच्छे हस्बैंड बनने की ड्यूटी नहीं निभा रहे थे। उसके डैड उन्हें डिवोर्स देने से मना कर देते हैं। तभी आंटी कहती है कि अगर तुम मुझे डिवोर्स नहीं दोगे तो कोर्ट में आने के लिए तैयार रहना। इसके बाद उनका रिलेशन बिगड़ता गया एंड आफ्टर दैट उन्होंने डिवोर्स कर लिया। तुम्हें समझना चाहिए अगर कोई इंसान एक दूसरे के साथ खुशी नहीं है तो उन्हें दूर हो जाना चाहिए बिकॉज यही ज़िंदगी है। अगर तुम उसी के साथ बंधे रहोगे तो पूरी ज़िंदगी पछताओगे। इसके बाद काई को सारी बात समझ में आ जाती है। तभी शिन कहती है चिंता मत करो, अब तुम्हें स्कूटी चलाने की ज़रूरत नहीं है, मैं इंडिपेंडेंट हो चुकी हूँ, तो तुम मेरे पीछे बैठो, मैं तुम्हें ड्राइव कर कर ले जाऊँगी। तभी काई कहता है कि व्हाट, मतलब तुम सच में मुझे भूल चुकी हो? तो वो कहती है कि हाँ, आप ट्राई भी मत करना तुम मुझे पटाने का। काई अपने डैड से मिलकर उन्हें पैसे दे देता है और वो अपने डैड कहता है कि आई होप अपनी ज़िंदगी अच्छे से जिएंगे, मैंने एक सन होने के नाते अपना फ़र्ज़ निभा दिया, बट आपने शायद एक डैड होने का जो फ़र्ज़ है वो कभी नहीं निभाया, बट मैंने आपको माफ़ कर दिया और मेरी मॉम ने भी। इसके बाद डैड उसे गुड बाय कहकर चले जाते हैं और कहते हैं कि हम दोनों हमेशा टच में रहेंगे। यहाँ पर काई भी रो पड़ता है बिकॉज अपने डैड को अभी भी मिस कर ही रहा था। इसके बाद अपने घर पर जाता है, यहाँ पर सभी से काफ़ी अच्छे से बात करता है। अपनी मॉम से कहता है कि मॉम ये एप्पल कितने दिनों से रखे हुए हैं, इनका टेस्ट अच्छा नहीं है। इसके बाद वो कहता है कि उसे भूख लगी है। उसने पहली बार अपनी मॉम से कहा था कि उसे खाना खाना है। इसके बाद मॉम उसके लिए, बाद उसकी मॉम उसके लिए कुक करती हैं। यहाँ पर मॉम भी इमोशनल हो जाती हैं बिकॉज काई उसे सॉरी बोलने के लिए आता है। तभी वो कहती हैं कि मॉम को अपने बच्चे से सॉरी सुनने की आदत नहीं है और वो कभी सुनना भी नहीं चाहती, बस वो खुश रहे। काई अपने डैड से बात करता है। डैड भी काफ़ी ज़्यादा सरप्राइज होते हैं कि इसने पहली बार मुझसे बात की। तभी डैड उससे उसके सेमेस्टर के बारे में पूछते हैं। तभी वो कहता है कि वो काफ़ी अच्छे से पढ़ रहा है और वो देखना लियांग की तरह ही काबिल बनकर दिखाएगा। तभी डैड भी इस बात पर काफ़ी खुश होते हैं कि काई अब जिम्मेदार होता जा रहा है।
ब्रॉडकास्ट स्टेशन में फिर से कुछ दिक्कत आ जाती है, तभी काई उसे ठीक करने के लिए जाता है। तभी वो शिन का एटीट्यूड देखता है जो कि उसे एक नज़र देख भी नहीं रही थी। तो ये कहता है कि तुम मुझे नोटिस तक नहीं कर रही। तभी वो कहती है कि हाँ अपना काम जल्दी से करो, यहाँ से जाओ। तभी वो कहता है कि सच में तुम्हें मुझसे कोई दिक्कत नहीं है, मतलब कोई मतलब ही नहीं है। तभी वो कहती है कि नहीं, मैं पहले ही तुमसे मतलब रखकर बहुत ही ज़्यादा पछताई हूँ, अब तुम जल्दी से काम करो, ऐसे जाओ। इसके बाद वो बाकी कलीग से बात करने लगती है जो कि वहीं पर काम करते हैं। तभी काई शिन को देखे जा रहा था और कहता है कि ये कितना फ्रस्ट्रेटिंग है कि जो लड़की मेरे पीछे पीछे घुमा करती थी आज वो मुझे घंटा भी भाव नहीं देती। इसके बाद उसे भी शिन की याद तो आ ही रही थी, ने इतने टाइम बाद उसका पीछा छोड़ा था। इसके बाद वो वहाँ से चला जाता है। तभी शिन कहती है कि हाँ जल्दी जल्दी जाओ, क्यों ना तुम मुझे वही बातें याद आती हैं। तभी काई कहता है कि ठीक है मैं जा ही रहा हूँ। ये चाव काफ़ी रोमांटिक वे में यूए को प्रपोज कर देता है सभी के सामने। सभी काफ़ी ज़्यादा तालियां बजा रहे थे। तभी उसे एट द स्पॉट रिजेक्ट कर देती है और कहती है कि तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई इतने लोगों के सामने मुझे एम्बेरस करने की। तभी यहाँ पर ये चाव कहता है मैं तो तुम्हें प्रपोज कर रहा था। तभी उसका प्रपोजल एकदम रिजेक्ट हो जाता है। यहीं पर यूए काफ़ी ज़्यादा गुस्से में थी और कहती है कि हे भगवान इस लड़की का क्या करूँ। तभी इसके बाद हम म्यामा को देखते हैं जो कि बैठी होती है। तभी उसकी, उसकी फ्रेंड उसे बताती है कि कितने साल हो गए, सही वक्त का वेट नहीं करना चाहिए, मुझे लगता है तुम्हें लियांग को बोल देना चाहिए, आफ्टर ऑल शायद वो तुम्हें भी लाइक करता ही है। तभी म्याओ सोचती है कि हाँ शायद। इसके बाद वो लियांग को रूफटॉप पर मिलती है और उससे फाइनली कह ही देती है कि वो उसे लाइक करती है, अभी से नहीं काफ़ी सालों से। और जब वो, वो दोनों हाई स्कूल में थे तभी वो उसे पसंद करती थी। उस मोमेंट लियांग के साथ बिताए हैं वो तभी उसके लिए प्रीशियस हैं और हमेशा रहेंगे। I know कि ये सब काफ़ी जल्दी है बट मुझे लगता है कि अगर मैंने अभी नहीं बोला तो मैं कभी नहीं भूल पाऊंगी। तभी लियांग उससे कहता है कि वो इसका आंसर सोच कर बताएगा और इससे ज़्यादा बड़ा रिजेक्शन म्यामा के लिए क्या हो सकता था। उसे लगता है शायद लियांग ने उसे एट द स्पॉट रिजेक्ट कर दिया, बट उसे होप थी। इसके बाद वो पूरे दिन उसके आंसर का वेट करती है। यहाँ पर जब वो लियांग को लाइब्रेरी में देखती है तो उसके पास जाती है। तभी लियांग तो पढ़ने में बिजी था। उसके बाद वो म्यामा पर ज़रा भी ध्यान नहीं देता। तभी म्यामा को पक्का यकीन हो जाता है कि लियांग उसे पसंद नहीं करता, अगर वो उसे पसंद करता तो वो उसे आंसर दे ही देता। इसके बाद अपने घर पर जाकर रोने लगती है और कहती है कि लियांग उसे पसंद क्यों नहीं करता। यहीं पर हम शिन को देखें तो उसकी काफ़ी सारी बुक्स थी जिन्हें वो ले जाने में काफ़ी ज़्यादा दिक्कत कर रही थी। तभी यहाँ पर लियांग कहता है कि उसने काय को भेज दिया है। यहाँ पर वो कहती है कि काय को भेजने की क्या ज़रूरत थी, वो काफ़ी ज़्यादा अनोइंग है, वो मुझे फिर से परेशान करेगा और उससे तो मुझे बहुत ही ज़्यादा गुस्सा आता है। जस्ट पीछे खड़ा था और कहता है कि मैं तो आ भी गया। इसके बाद उसकी शिन से दोबारा लड़ाई हो जाती है और उसका सामान उठाकर उसकी स्कूटी पर रखकर अपनी स्कूटी पर बैठकर चला जाता है और कहता है कि चलो छोड़ो, मुझे तुम्हारी हेल्प भी नहीं करनी थी बट तुम कर भी नहीं पाती। यहीं पर शिन उसे दूर से थैंक यू बोलती है और कहती है कि हाँ ठीक है, अब तुमने कर ही दिया है तो थैंक यू भी ले लो। लियांग म्यामा को रात के साढ़े नौ बजे मिलने के लिए बुलाता है। दरअसल ये रात का वही टाइम था जब उसे पहली बार रियलाइज़ हुआ था कि वो म्यामा को पसंद करता है। जब वो लाइट हाउस में जाती है तो ये देखकर सरप्राइज ही हो जाती है कि लियांग ने इतने सारे अरेंजमेंट कर रखे हैं। यहाँ पर जब वो अंदर जाती है तो देखती है कि उसमें सारी उसने उसमें हाई स्कूल से लेकर अब तक की सारी फ़ोटो थी। मतलब लियांग भी उसे काफ़ी ज़्यादा पसंद करता है, मतलब तब से, बट उसे अभी तक रियलाइज़ नहीं था। जब रियलाइज़ हुआ तो उसे पता चला कि वो कब से म्याओ को पसंद करता है। यहाँ पर म्याओ म्याओ ये सब देखकर काफ़ी ज़्यादा खुश होती है। तभी लियांग उसे फाइनली प्रपोज करता है कि वो उसे भी बहुत ही ज़्यादा पसंद करता है। बस उसे अरेंजमेंट करने के लिए थोड़ा टाइम चाहिए था, इसलिए उसने थोड़ा टाइम मांगा। ये सब इसलिए नहीं था कि वो उसे आंसर देने के लिए सोच रहा था, उसने तो पहले ही सोच लिया था कि वो उसे बहुत ही ज़्यादा पसंद करता है। इसके बाद वो म्याओ म्याओ को एक नेकलेस गिफ्ट करता है और ये दोनों ऑफिशियली गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड बन ही जाते हैं। घर पर आकर लियांग ये सब काई को भी बताता है कि आज उसने म्याओ को प्रपोज भी कर दिया। तभी काई एक मिनट की साइलेंट के बाद कह देता है, तुम्हें क्या लगता है मैं, मैं तुम पर गुस्सा करूंगा? मैं तुम्हारे लिए काफ़ी ज़्यादा खुश हूँ। आफ्टर ऑल किसी को तो बंदी मिली। मैं तुम्हारे लिए बहुत ही ज़्यादा खुश हूँ कि तुम जैसे बोरिंग इंसान को एक गर्लफ्रेंड मिली गई। चलो तुम्हारी हैप्पी लाइफ तुम्हें इंजॉय करना चाहिए। मेरी तरफ से कोई रोक टोक नहीं, जो तुम्हें करना है वो तुम कर सकते हो। ये तो सोचना ही मत मैं म्यामा को पसंद करना छोड़ दूंगा। मैं उसे अभी भी लाइक करता हूँ बट उतना नहीं, तुम्हारे लिए तो मैं उसे छोड़ सकता हूँ। पर इन सभी के प्रोजेक्ट जमा हो जाते हैं तो कुछ स्टूडेंट को सिलेक्ट कर लिया जाता है जिनके प्रोजेक्ट सबसे ज़्यादा बेस्ट थे। यहाँ पर लियांग और कुछ चार लोग और भी थे, यहाँ पर यूए भी शामिल थी। और जो, और जो कैसे इन सभी को स्पॉन्सर करने के लिए आ रहे थे वो दरअसल यूए के डैड थे। इसके बाद वो सभी को पूरी यूनिवर्सिटी में यूए को अपनी एज ए डॉटर इंट्रोड्यूस कर देते हैं। तभी यूए, यूए इस बात पर काफ़ी ज़्यादा एम्बेरस फील करती है और वो बाहर आकर अपने डैड को काफ़ी ज़्यादा खरा खोटा सुनाती है और कहती है कि वो मेरे सब फ्रेंड्स थे, आपको शो ऑफ करने की ज़रूरत क्या थी। तो ये कहते हैं कि वो कितने सालों से यूए को एज ए स्टूडेंट देख रहे थे, बट अब उनकी बेटी है तो उन्हें सब कुछ बताना चाहिए कि उनकी बेटी इतनी बड़ी फैमिली से बिलोंग करती है। तो ये कहती है कि हे भगवान, आप और आपके रुतबे। यहीं पर ये चा भी सारी बातें सुन रहा था। तभी वो कहते हैं तुम्हें एक बॉयफ्रेंड बना लेना चाहिए, बिल्कुल इस लड़के की तरह। तभी वो, तभी यू ये जाकर ये चाव से चिपक जाती है और कहती है कि यही मेरा बॉयफ्रेंड है, आपको खुशी है, अब आप यहाँ से जाइए और मुझसे ज़्यादा बात मत करिए। इसके बाद उसके डैड वहाँ से चले जाते हैं। तभी यूए और ये चाव एक दूसरे से बात करते हैं। तभी वो कहती है कि उसके डैड काफ़ी ज़्यादा अमीर हैं बट उसे कभी फैमिली वाली फीलिंग नहीं देते, उसकी वजह से वो काफ़ी ज़्यादा परेशान रहती है। तभी ये चाव कहते हैं कि तुम मेरे साथ इन्वॉल्व होकर तो देखो, तो मैं प्यार फैमिली सारी फीलिंग दे दूंगा। तब यहाँ पर यूए कहती है कि सपने देखना छोड़ दो। जब ये सभी अपने प्रोजेक्ट के लिए अवार्ड ले ही रहे थे तभी यहाँ पर एक लड़की खड़े खड़े लियांग को डिनर के लिए इनवाइट कर लेती है, मतलब डायरेक्ट प्रपोज कर देती है। तभी लियांग कहता है कि वो इंटरेस्टेड नहीं है। इसके बाद जब वो आर्किटेक्चर डिपार्टमेंट जाता है तो यहाँ पर म्यामा उसका वेट कर रही थी। इसके बाद वो म्यामा को किस करने के लिए होता है बट वो लड़की उन्हें रोक देती है और कहती है तुम्हें नहीं लगता कि ये डिपार्टमेंट ऑफिशियली काम करने के लिए ना कि रोमांस करने के लिए। इसके बाद म्यामा से कहती है तुम होती कौन हो लियांग को परस्यू करने के लिए, बिकॉज तुम तो अपनी लाइफ में सक्सेस भी नहीं हो। लियांग के सामने उसका पूरा एक्सीलेंट फ्यूचर पड़ा हुआ है। इसके बाद म्यामा को ये बात कहीं ना कहीं टच कर जाती है। इसके बाद वो लियांग से कहती है कि वो भी काफ़ी ज़्यादा मेहनत कर रही है, पर वो पर लियांग उस लड़की को काफ़ी ज़्यादा खरी खोटी सुना देता है और कहता है तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई, मेरी पसंद, मेरी ज़िंदगी एंड मेरी म्यामा, वो जो चाहे वो करे, मुझे तुमसे कोई मतलब नहीं है। हैप्पी हैप्पी मोमेंट के साथ ये पार्ट यहीं पर ख़त्म हो जाता है। सो मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट के साथ।